UK दी offer letter दी आज गाल करांगे क्योंकि students दी इंक्वेरी सीगियां offer letter नू लेके कि conditional, unconditional offer letter की हुन दिया किन्य दिना देच offer letter आं दिया, केड़े केड़े documents दी requirement हुन दिया, की साननों को दी fees पे करनी पहन दिया UK दा first step जो अपर study visa apply कारते है तो offer letter है, so offer letter UK देविच free of cost है, साननों ओधा कोई भी पैसे नहीं देने पांदे क्योंकि अगर असी another countries दी गाल करिये, Canada, US से उत्ते साननों offer letter ली pay करना पांदा, बट UK देविच दा नहीं है बावा और उतों इलावा offer letter condition और uncondition की हुन दिया, की पहले जो जो सी offer letter apply कार देता है साननों conditions लगिया हो जान दिया, so सारी universities नहीं है, बट हा, maximum university सासी कमांगे की conditions हुन दिया, so conditions की हुन दिया, तढ़ी interview the condition, क्योंकि एस तेम जो trend हैगा, UK दी हर university, maximum universities interview लें दिया, अगर तुसी without IELTS नो फेता interview है या, बट IELTS हैगा तो कुछ universities without IELTS थाननों पहले ही unconditional offer letter देदें दिया, बट जो तुसी conditional offer letter आनना है, तुसी उन्हों crack कारते हो, तो ताननों unconditional offer letter आ जानना, जो तढ़ी interviews वगेरा clear हो जान दिया और offer letter ली documents केड़े केड़े चाहिए, मैं थे clear कर दा कि UK दे वच कियेगा, कि offer letter ही तानना, क्योंकि offer letter जो तुसी apply कारते है, तो तानना, सारे documents, तानना, academic होगे, तानना, English test अगर हैगा और तानना, gap है, experience होगया, तानना, सारे documents पहले ही जानना, और इथे SOP पहले बंदिया पहले आपा जदो SOP बनाना है, क्योंकि देखो SOP ही तानना, सार्टिंग तो जदो तुसी offer letter ली जड़ी SOP बनाते हो, ताड़ी end तक चल ली है, जो ताड़ी information है, जिनना gap हैगा, percentage, whatever, तो ही end तक चलना है, और केड़ा तुसी course ले रहे हो, ओधी relevancy किया, ओधी importance किया, सारा कुछ SOP चुलदा वा, so UK देवच SOP बहुत important है, बर ते दा first step of a letter time ही important है, so admission दा base ही ताड़ी SOP है गिया, so बहुत अच्छे तरीक्या देनाल प्रेजेंट करो, और तो पहले सोच समझ के ही लिखो, क्योंकि तुसी बाद चेंजिस नहीं कर सकते, और ताड़ा जदो बाद इंटर्वियो राउंड होना ही ओवी ओदेते ही बेस है और ऐसे ते में खोर बहुत बुद नियूज है कि UK दिया युनिवरस्टीज बहुत ही फास्ट चल रही है, मतलब की प्रोसेस टाइम बहुत ही कटलिता जा रही है, यही जडिया युनिवरस्टीज अफ़ लेटर न कि पर्टिक्लर स्टांडर्ड नी हैगा, means कि ताड़ी प्रोफाइल दे अकॉर्डिंवरस्टीज है, प्रोफाइल दे अपने अपने रूल्स है कि और स्कॉलर्शिप दी जित्थे काल कार दे है, क्योंकि टाइम से रप्लाए करने काफी तानु बैनिफेट्स है गया, सब पहला benefit है ताड़ी scholarship, जिननी जल्दी तुसी apply करोंगे उननी ही वदिया ताड़ी scholarship होंदी है, और सारा कुछ ताड़ी offer letter ते mention होंदा है कि ताड़ा एक कोर्स है, इननी fees हैगी है, इनना तानू initial amount पहले submit करना है, जदो भी तुसी apply कर दे हो, तो fees पे करनतो पहले, एक बार go through जरूर हो, चाहे तुसी मेरे तो apply का रहे हो, चाहे तुसी किसी खोर को apply का रहे हो, तो अगर तड़े तुसी बचलर's ली भी जा रहे हो, तावी next fees किनिया किनिया है किया, सारा कुछ offer letter ते mention होंदा है, so offer letter UK ME नहीं दिन्दा, पहले हो ताड़ी है, सारी अपनी conditions मों fulfill करता जाना है, फेध नो, unconditional offer letter दिनना है, so UK ने which offer letter बहुत important है किया, और अगर अपनी profile दी एसेस्मेंट करवाना चाहने हो, क्योंकि September intake, totally open है और September intake दे एक benefit की है गावा, कि September intake, major intake है, so ताड़ी अगर कोई particular choice है किया या तुसी 6 मनधी fees पे करना जानने हो, या ताड़ी low profile है किया, सो लो प्रोफाइल तो परसंटेज काटा, विदाउट आल सा तो सारे options एस्टेम UK ने ताड लिये खोले होया सो कॉल कार सकते हो तो वीजो ओफिक 9410, 9410 ते साधिया तिन ब्रांचेज अज रंदर, अमरीसर लुद्याना, जेडी भी तनो ने अर पहने है तुसे उत्थे विजट कार सकते हो और सब तो मेन बैनिफिट किया, अगर तुसी UK या अप्लिकेशन साधे ना लानने है ताड एक क्यों कॉल, साष्विकर्ण